आज हम उपस्तित है साइन्स सेंटर में जहां पे प्योर स्कील आईटी एकेडिमी द्वारा ट्वेंटी टेक वोर ट्वेंटी ट्वेंटी का आउजन किया गया है अज सुबह से यहां पे बहुत सारे स्टूडन्स आये हैं अलग-अलग कॉलेज के प्रोजेक्ट यहां पे बनाये गए है स्टूडन्स के द्वारा और अभी उसका जज्जमेंट होने वाला है उससे पहले आज जो सुबह से हमारे साथ है मिस्टर अमीद भाई ठाकोर हम उनसे बात करना चाहेंगे जो कि बगवान महावीर कॉलेज के एक्स प्रिंसिपल है और एज्जूकेशन के साथ में बहुत सालों से जुड़े हुए है अमीद भाई से बात करेंगे कि सर अब इस प्रोजेक्ट के इस इवेंट के साकसी है अब सुबह से हमारे साथ में है आपने बहुत सारे लोगों को यहाँ पे आते हुए देखा है और एक अलग इम के साथ की बच्चे जो सीखते है उसको लोगों के साथ में सामने पेस करें तो आप आपके रिव्यूज दीजिए कि आपने आज सुबह से यहाँ पे कितने लोगों को देखा आपने स्टूडन्स को किस तरह से अपना प्रोजेक्ट दूसरों के सामने पेस होते हुए देखा पहले तो एक बहुत बड़ा इवेंट यह हुआ है इसमें हजारों की संख्या में स्टूडन्स और उनके फ्रेंड्स और यंग तर्स पर्टिकुलर्ली उन्होंने यहाँ पर विजिट किया है यह कॉम्प्यूटर की यह चीज़ें यहाँ पर जो सिखाई जाती है प्यूर स्किल इंस्टिट्यूट ने अंदर तो इसमें सबसे ज़्यादा यह चीज़ होती है एक क्लाउड कॉम्प्यूटिंग आईटी रिलेटिव सब कुछ तो होता है मगर सबसे ज़्यादा होता है यहाँ पर साइबर सेफ्टी का स्टांडर्ड शिखाना बच्चों को हैकिंग कैसे करना एंटी हैकिंग कैसे करना आपकी वेबसाइट कैसे साइफ रख नहीं है कैसे क्रेक होती है वो सब वर्चुल एथिकल हैकिंग वो सब चिखाया जाता है यहाँ पर और वो सब बच्चों ने यहाँ पर अच्छी तरह से लोगों को दिखाया जो ओडिनरील कोई भी सिलेबस के अंदर यह चीज सिखाई नहीं जाती है तो आज के जमाने में कॉंप्यूटर के नॉलेज के साथ साथ हैकिंग, एंटी हैकिंग, साइबर सेफटी, एथिकल हैकिंग, यह सब चीजे जो मोस्ट इंपोर्टन्ट है यह चीजे यहाँ पर इतनी अच्छी तरह से डिस्पले हुई, सब बच्चों ने दिखाया और उन्हों को ने जो डिवाइस भी बनाया की सतरह से हम लोग हेकिंग से बच सकते हैं, यह अच्छी तरह से दिफरेंट कॉलेजिस के स्टूलेंट भी निएप़ने अपने प्रोजेक्स जिया पर बनाये रखे हैं, तो यह एक अलग किसम का एक एक एकसपा हो गया ये एक्सपो के अंदर पर्टिकुलरी आईपो का हो गया शे जिसमें इन्फर्मेशन टेक्नोलोजी, कॉंपूटर के रिलेटेट सब कुछ ए से लेकर जर तक सब कुछ सिखाई जाती है और ये सब बच्चे ने बहुत अच्छी तरह से दिखाया हजारों के संख्या में बच्चा है बाहर से आये उनलोगों ने भी देखा कि यहां किस तरह से ये सब कुछ सिखाया जाता है बच्चों ने जो प्रैक्टिकल बनाया है तो उनलोगों की कॉंपिटिशन हुई उनलोगों की भी अच्छी तरह से उसमें से सब नंबर्स दिये जाएंगे उसमें प्रैजिस दिया जाएंगे और ये पूरा जो इवेंट है ये एकदम नए किसम का है जो आज तक सुरत में हैं ये इवेंट आज तक नहीं हुआ है जो इन लोगों ने बनाया है बच्चों तो इन लोग बहुत ही बढ़िया कारेकरा मिर रहा है और इसमें भी कैसे बच्चते हैं वो सब चीजे अच्छी तरह से इतनी अच्छी तरह से सीखाई जाई और दूसरी बात ये सब चीज सीखने के बाद ये computer knowledge के बाद ज्यादातर बच्चों की बाहर वीदेश में जाने की संभावना बहुत जादा भर जाती है ये सब चीजे यहाँ पर सीखते हैं जो पूरी दुनिया में आज computer की data जो होते हैं आपका bank account है आपका mobile है वो जो hack हो जाता है तो उससे किस तरह से बचना और बचके अपनी सब कुछ कैसे safe रखना वो सब चीजे भी यहाँ पर सीख तो सबसे ज्यादा लोगों ने सबसे ज्यादा बच्चों ने यहाँ पर यह being part reflect किया है देखा है उन लोगों ने एक नई मिशाल कायम की है सुरत में सुरत में आस्तक यह नहीं हुआ था जो इसकी मिशाल कायम हुई है और इन लोगों को मैं अभिनादन देता हूँ तेंक यू एरी मच तेंक यह नहीं हुआ है